हेलो दोस्तों, welcome to Doorstep Education Point. उम्मीद है आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं one in three high schoolers get private coaching. तो इसका कहने का मतलब क्या है कि हर यहाँ पर तीन बच्चों में से एक बच्चा ऐसा आपको देखने को मिलेगा। हाई स्कूलर क्या है, इसका मतलब ये कि जो भी आपको दसवीं के क्लास के जो आपको बच्चे दिखाई देते हैं, स्टूडेंट दिखाई देते हैं, उनमें से हर तीन बच्चों में से एक बच्चा है वो private coaching लेता है। तो अभी ये एनएसओ के द्वारा एक स्टडी कंडक्ट करवाई गई थी जो जिसको 2017-18 में कंडक्ट करवाया गया था। तो उसके आंकड़े अब निकल कर आए हैं। तो इसको आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर क्या-क्या बातें आपको देखने को मिलती हैं। तो इससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, आने वाले वीडियोस को मिस ना करने के लिए बेल आइकन भी प्रेस कर लें। और दोस्तों हम इस तरह की वीडियो है वो बनाते रहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि the fee is make up for almost 20% of their total cost of education. तो यहाँ पर एनएसओ की रिपोर्ट ने यहाँ पर क्या कहा है कि जो बच्चे यहाँ पर जो उनकी फीस होती है, मान लीजिए कि वहां पर उनकी फीस टेन थाउजेंड है, मान लीजिए बस कि यहाँ पर उनकी, उनकी फीस कितनी है, टेन के है। तो यहाँ पर वो क्या कर रहे हैं कि वो अपना बीस प्रतिशत, उसका जो सीधा बीस प्रतिशत है वो किस पर खर्च कर रहे हैं, वो अपनी कोचिंग पर खर्च कर रहे हैं। ऐसा यहाँ पर एनएसओ की रिपोर्ट है वो बता रही है। अब यहाँ पर और क्या बातें निकल कर आई हैं कि यहाँ पर one in five student in India supplement school education with private coaching. तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि जो आपकी सेकेंडरी स्कूल है या फिर नौवीं दसवीं की जो, जो भी आपको क्लास के जो बच्चे देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर हर पांच बच्चों में से एक बच्चा आपको ऐसा देखने को मिल जाता है जो कि यहाँ पर क्या करता है, private coaching लेता है। अब, अब आप ही सोचिए कि यहाँ पर बच्चे को private coaching लेने की क्यों जरूरत पड़ रही है। क्या यहाँ पर जो क्लास में जो टीचर पढ़ाते हैं क्या वो अच्छा नहीं पढ़ाते? तो ये भी थोड़ी सी सोचने वाली बात है। और यहाँ पर और क्या बातें बताई जा रही हैं कि जो private coaching है, fees make up almost twenty percent of the total cost of education. तो यहाँ पर वही बात बताई हुई है कि जो ट्वेंटी परसेंट है, मान लीजिए अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया कि दस हजार यहाँ पर बच्चे की फीस है, तो वो लगभग बीस प्रतिशत तो सीधा वो सिर्फ कोचिंग पर ही खर्च कर रहा है। अगर हम बात करें वेस्ट बंगाल जैसे स्टेट्स की, तो यहाँ पर जो बच्चा है जितनी उसकी फीस नहीं होती स्कूल की, उससे ज्यादा वो क्या करता है, अपनी कोचिंग पर खर्च करता है। ठीक है, यहाँ पर ऐसी बातें बताई जा रही हैं। मतलब ये कि वहां पर जो कोचिंग दी जाती होगी वो बहुत ही ज्यादा महंगी दी जाती है। ऐसा यहाँ पर जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, आप इसको थोड़ा सा याद कर सकते हैं, क्या नाम है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन की ये जो रिपोर्ट है ये यहाँ पर सामने आई है। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, मैंने एक पिक्चर भी यहाँ पर, अ, ऐड की हुई है। तो वैसे ये द हिंदू का आर्टिकल आज ही आया है। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि एडिंग टू क्लास आवर्स, कि यहाँ पर दस बच्चों में से एक बच्चा, अब ये बात कही जा रही है प्री प्राइमरी की, कि प्री प्राइमरी में से हर दस बच्चे में से एक बच्चा को यहाँ पर ट्यूशन लगवाया जाता है। ट्यूशन की जो यहाँ पर रिक्वायरमेंट है उसको यहाँ पर लगवाई जाती है। यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि ग्रेड दिया हुआ है और यहाँ पर आपको स्टूडेंट टेकिंग private coaching कि यहाँ पर प्री प्राइमरी जो स्कूल के बच्चे हैं यहाँ पर लगभग ग्यारह पॉइंट छह प्रतिशत, प्राइमरी में यहाँ पर लगभग सोलह पॉइंट छह प्रतिशत बच्चे कोचिंग लेते हैं और यहाँ पर जो अपर प्राइमरी के लगभग बाईस प्रतिशत ही आप मान सकते हैं और यहाँ पर सेकेंडरी के तीस प्रतिशत और यहाँ पर हायर सेकेंडरी के लगभग सत्ताईस और यहाँ पर जो diploma and certificate below graduate level यहाँ पर लगभग सात प्रतिशत। और यहाँ पर अगर हम बात करें ओवर ओवरऑल की, लगभग यहाँ पर 20 प्रतिशत जो बच्चे हैं वो क्या कर रहे हैं, कोचिंग वहाँ पर कहीं पर भी वो ले रहे हैं। ठीक है जी, यहाँ पर ये सारी जो बातें हैं वो हमें निकल कर सामने आई हैं। और ये भी बात यहाँ पर बताई गई है कि जो भी यहाँ पर क्लास के बच्चे हैं, जिनकी क्लासेस आपको बोर्ड की देखने को मिलती हैं, वहाँ पर तो आपको ये आंकड़ा लगभग 30 प्रतिशत देखने को मिलता है। देख सकते हैं आप यहाँ पर, देखिए यहाँ पर सेकेंडरी लिखा हुआ है 30 प्रतिशत भी हर 10 बच्चे में से तीन बच्चे यहाँ पर कोचिंग ले रहे हैं। तो अब अब आप ही सोचिए कि हमारे टीचर्स की क्वालिटी यहाँ पर कितनी है। अब जैसे कि आप जानते ही हैं कि हमारा एजुकेशनल चैनल है, ठीक है जी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि coaching and tuition classes have also been closed. तो अभी आपको पता है कि कोरोना पेंडेमिक के टाइम में कि जो कोचिंग क्लासेस है वो बंद थी, तो यहाँ पर बहुत सारे जो बच्चे हैं उन्होंने ऑनलाइन कोचिंग ही लेनी यहाँ पर स्टार्ट कर दी है और यहाँ पर उन्होंने ऑनलाइन पे करना भी स्टार्ट कर दिया है। और यहाँ पर अभी तो बात कही जा रही है कि इक्कीस सितंबर से, मतलब कि 21 सितंबर से जो भी यहाँ पर स्कूल होंगे यहाँ पर उनको पार्शियली बेसिस पर ओपन किया जाएगा। तो जो भी यहाँ पर बच्चे स्कूल जाना चाहते हैं नौवीं से लेकर बारहवीं तक, वो यहाँ पर जा सकते हैं। ऐसा यहाँ पर हेल्थ मिनिस्ट्री ने यहाँ पर गाइडलाइंस इशू की हैं कि आप अपने जो भी गाइडलाइंस हैं उनको फॉलो करिए और यहाँ पर अगर आप स्कूल जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जा सकते हैं। देखने वाली बात यह भी रहेगी कि यहाँ पर जो भी छः महीने में जिन बच्चों की यहाँ पर स्टडी छूटी है, अब वो उसको कैसे कंप्लीट करेंगे, क्या वो कोचिंग लेंगे, तो ये भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अगर हम यहाँ पर बात करें इन 75, तो ये आपका जो भी सैंपल सर्वे करवाया गया था एनएसओ के द्वारा, नेशनल सैंपल सर्वे, तो यहाँ पर ये मैंने आपको बता ही दिया था कि सतारह अठारह में ये जो आंकड़ा था उसको यहाँ पर कह सकते हैं कि इसको स्टडी को यहाँ पर कंडक्ट करवाया गया था, जिसकी अभी रिजल्ट है उसका अभी हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पर इस स्टडी में और क्या बताया गया है, लगभग 20 प्रतिशत जो बच्चे हैं प्री प्राइमरी के, ग्रेजुएट लेवल के, वो क्या करते हैं यहाँ पर कोचिंग लेते हैं। और यहाँ पर 9 में से जो 10 बच्चे यहाँ पर बताए जा रहे हैं कि नौवीं दसवीं क्लास के बच्चे हैं, वो यहाँ पर सोचते हैं कि भाई हमें यहाँ पर कोचिंग लेने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पर यह भी आपको बातें देखने को मिली हैं। और यहाँ पर जो स्टडी की गई है इसमें हमें यह भी पता लगा है कि लगभग बावन परसेंट, मतलब ये कि 52 प्रतिशत जो आपके शहरी जो क्षेत्रों में जो अपर कास्टिस के जो यहाँ पर आ, कह सकते हैं बॉयज़ हैं, वो यहाँ पर कोचिंग लेते हैं। अगर हम कंपैरिजन करें गांव वाले बच्चों से तो ये इनका आंकड़ा सिर्फ 13.7 प्रतिशत ही है। और यहाँ पर लड़कियों की भी बात करें जो कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, तो यहाँ पर इनके आंकड़ों में भी आपको काफ़ी फर्क देखने को मिलता होगा। और यहाँ पर अगर हम बात करें कि स्टेट्स की, जैसे कि यहाँ पर आपको बहुत सारे जो स्टेट्स हैं जैसे कि वेस्ट बंगाल के, और यहाँ पर बहुत सारे ईस्टर्न स्टेट्स हैं जहाँ पर वो बच्चे क्या हैं, वो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं अपनी एजुकेशन पर। जो कोचिंग को लेकर यहाँ पर आर्टिकल आया था, मैंने आपको बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ पर उसको एक्सप्लेन कर दिया है। उम्मीद है आपको ये सेशन बहुत ही हेल्पफुल लगा होगा और आपके यहाँ पर थोड़ी सी नॉलेज में भी यहाँ पर जो भी है वो इंक्रीमेंट जरूर से हुआ होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर लें और दोस्तों आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर से शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब भी जरूर से कर लें। Thank you so much for watching. God bless you all.